गुड इवनिंग दोस्तों, कैसे हो आप सब? होप सो सब अच्छे होंगे। आज हम देखेंगे तीन दिसंबर 2018 के महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण करंट अफेयर कौन कौन से हैं। सबसे पहले जो हम एक दिसंबर से मिशन 1000 लॉन्च किया था, होप सो आप इसके सपोर्ट जारी रखेंगे और दिसंबर एंडिंग से पहले पहले यानी 15 दिसंबर तक ही हम 1000 के मिशन को क्रॉस कर देंगे, तो अपना सपोर्ट ज़बरदस्त बनाए रखें। पहली जो न्यूज़ है वो क्या है कि महाराष्ट्र की सरकार ने, कौन से राज्य की सरकार ने, महाराष्ट्र की सरकार ने एक सरकारी प्रस्ताव जारी किया है जिसके तहत महाराष्ट्र के जो नागरिक हैं वो महाराष्ट्र के जो जिला कार्यालय हैं या फिर स्थानीय निकाय यानी पंचायतों के जो कार्यालय हैं वहाँ पर सोमवार को जाकर के प्रत्येक दो घंटे, सोमवार को दो घंटे जाकर के वहाँ पर सरकारी रिकॉर्ड्स जो फाइल्स हैं उनका निरीक्षण कर सकते हैं। तो राइट टू नो का अधिकार दे दिया किसने, महाराष्ट्र सरकार ने। तो ये ध्यान रखना है कि कौन से स्टेट ने हाल ही में अपने नागरिकों को सोमवार को सरकार के जिला कार्यालय या फिर स्थानीय निकायों के कार्यालय में जाकर के सरकारी रिकॉर्ड को निरीक्षण करने का अधिकार दे दिया, तो महाराष्ट्र सरकार। इसके अलावा जो अगली न्यूज़ है वो क्या है कि अंतरिक्ष में उड़ान भरने के लिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के साथ, किसके तहत, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के साथ पहला रोबोट लॉन्च किया। तो अपने को पता होना चाहिए कि भाई उस रोबोट का नाम क्या, तो उस रोबोट का नाम है सियोमोन। क्या नाम है? सियोमोन। तो अंतरिक्ष में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के आधार पर भेजा गया रोबोट का नाम क्या है? सियोमोन। कौन सी कंपनी ने इसको लॉन्च किया, तो उस कंपनी का नाम है स्पेस एक्स। कौन सी कंपनी ने लॉन्च किया है? स्पेस एक्स ने लॉन्च किया है। हम पहले बता चुके हैं स्पेस एक्स कहाँ की कंपनी है, यूएसए की प्राइवेट अंतरिक्ष कंपनी है, जैसे हमारा इसरो होता है, अमेरिका की सरकारी जो नासा है। और उसके कौन से लॉन्चिंग व्हीकल से लॉन्च किया, तो कार्गो कैप्सूल से सियोमोन को लॉन्च किया है। तो अपने को पता होना चाहिए कि अंतरिक्ष में कौन सा रोबोट भेजा गया है, सियोमोन। कौन सा मोन? सियोमोन। अगली जो न्यूज़ है वो क्या, तालानोआ डायलॉग। कौन सा डायलॉग? तालानोआ डायलॉग। पहली बात तो ये तालानोआ क्या है, तालानोआ एक पारंपरिक शब्द है जो फिजी और जो प्रशांत क्षेत्र है उस वहाँ ये उपयोग में किया जाता है। किसके लिए? यदि कोई बातचीत ऐसी है जो समावेशी है, सहभागी है, पारदर्शी है, इस तरह का यदि कोई वार्तालाप हो रहा है समावेशी, पारदर्शी और सहभागी, तीन करेक्टर वाला, तो उसको बोलते हैं तालानोआ डायलॉग। अब इसकी शुरुआत कब हुई थी, तो 2017 के अंदर संयुक्त राष्ट्र संघ के अंडर में विश्व के सभी देश पर्यावरण की मीटिंग की, और विश्व के सभी देशों को जो संयुक्त राष्ट्र संघ के अंडर में पर्यावरण की मीटिंग होती है उसको बोलते हैं सीओपी, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज। और जो तेईस नंबर की कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी 2017 के अंदर हुई थी, कहाँ पर? बोन शहर, जर्मनी के बोन शहर में हुई थी। कहाँ हुई थी? जर्मनी के बोन शहर में, जर्मनी के बोन शहर में हुई थी। तो उसमें यह एक्सेप्ट किया गया था तालानोआ डायलॉग। और इस तालानोआ डायलॉग के तहत तीन काम किए जाते हैं कि भाई कहानियों को साझा करके या सहानुभूति व्यक्त करके या फिर बुद्धिमत्ता निर्णय लेकर के और समाज के अंदर अनुभव और कौशल को साझा करना पर्यावरण संरक्षण के लिए। तो पर्यावरण संरक्षण से संबंधित है तालानोआ डायलॉग। कब से इसकी शुरुआत हुई थी? 2017 से। कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज की मीटिंग कहाँ पर हुई थी? बॉन, जर्मनी में ये मीटिंग हुई थी। अगली जो न्यूज़ है वो क्या है?
कि तीन दिसंबर है और आज और आज मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय विकलांग दिवस, इंटरनेशनल डिसेबिलिटी डे या अंतर्राष्ट्रीय दिव्यांग जन दिवस भी कह सकते हैं। इस बार की जो थीम है वो क्या है, empowering person with disability and ensuring include inclusiveness and equality, यानी कि एम्पावरिंग पर्सन विद डिसेबिलिटी, उनकी क्षमता में एम्पावर करना और एंश्योरिंग इंक्लूसिवनेस एंड इक्वलिटी, समानता का अधिकार देना और समावेशी बढ़ावा देना, एंश्योरिंग इंक्लूसिवनेस एंड इक्वलिटी। यह है तीन दिसंबर अंतर्राष्ट्रीय विकलांग दिवस की थीम। अंतर्राष्ट्रीय विकलांग दिवस की शुरुआत कब से हुई थी? उन्नीस सौ बानवे से इसकी शुरुआत हुई थी। अंतर्राष्ट्रीय विकलांग दिवस की उन्नीस सौ बानवे में शुरुआत हुई थी। हमारे यहाँ अंतर्राष्ट्रीय विकलांगों को बारे में कौन काम करता है? तो जो हमारा समाज कल्याण मंत्रालय सेंटर का, वो इसके बारे में काम करता है। और भारत के अंदर लगभग दो करोड़ विकलांग हैं। भारत के अंदर कितने विकलांग हैं? दो करोड़ विकलांग हैं। और भारत सरकार ने हाल ही में ये घोषणा कर दी है कि विकलांग जो दिव्यांगजन बच्चे हैं उनका पढ़ाई का खर्चा कौन उठाएगी? सरकार उठाएगी। तो that is very good initiative. अगली जो न्यूज़ है वो क्या है कि हॉर्न बिल महोत्सव। कौन सा बिल महोत्सव? हॉर्न बिल महोत्सव। पहली बात तो ये कहाँ सेलिब्रेट किया जाता है? नागालैंड में सेलिब्रेट किया जाता है। कहाँ सेलिब्रेट किया जाता है? नागालैंड में। नागालैंड में क्यों सेलिब्रेट किया जाता है? क्योंकि उन्नीस सौ तिरसठ को नागालैंड बना था भारत का उन्नीस सौ भारत का सोलहवां राज्य। ठीक है, तो एक दिसंबर को उनका नागालैंड की स्थापना दिवस पर वहाँ पर मनाया जाता है हॉर्न बिल महोत्सव। ठीक है, इस हॉर्न बिल महोत्सव कौन सा नंबर का उन्नीसवें हॉर्न बिल महोत्सव का ये आयोजन किया जा रहा है और यहाँ पर संगीत और भोजन ये सारे के सारे समुदाय कल्चरल ये इवेंट है। इसका आयोजन कौन कर रहा है कि वहाँ का पर्यटन एवं कला एवं संस्कृति मंत्रालय द्वारा किया जाता है। पहली बार इसका आयोजन कब किया गया था? 2000 में किया था। और ये कब से कब तक चलता है? एक से दस तारीख तक ये चलता है। कब से कब तक चलता है? एक से दस तारीख तक चलता है। नागालैंड का इंपॉर्टेंस भारत के अंदर बहुत है, क्योंकि जो साउथ ईस्ट है, दक्षिणी पूर्वी एशिया है, उसका गेटवे कहलाता है कौन? नागालैंड। और जो हॉर्नबिल महोत्सव है, इसको नागालैंड में कहते हैं फेस्टिवल्स ऑफ फेस्टिवल, त्योहारों का त्यौहार कहते हैं कि इसको हॉर्नबिल महोत्सव को। तो ये ध्यान रखना है कि भाई हॉर्नबिल महोत्सव कहाँ पर मनाया जा रहा है? नागालैंड के अंदर सेलिब्रेट किया जाता है। और नागालैंड कब बना था भारत का राज्य? एक दिसंबर उन्नीस सौ तिरसठ को। और नागालैंड के जो राज्य की भाषा है वो कौन सी? अंग्रेजी। क्या है? अंग्रेजी। और नागालैंड को कहते हैं साउथ ईस्ट का, दक्षिणी पूर्वी एशिया का गेटवे। क्लियर। अगली जो न्यूज है वो क्या है कि भाई सात दिसंबर को मनाया जाएगा सशस्त्र बल ध्वज दिवस, आर्म फोर्स फ्लैग डे मनाया जाता है। ठीक है, उसकी रक्षा के लिए सीमा पर तो उनके सम्मान के लिए एक से सात दिसंबर तक सशस्त्र बल सप्ताह का आयोजन किया जाता है। एक से सात दिसंबर तक सशस्त्र बल सप्ताह का आयोजन किया जाता है। तो इसके लिए क्या है कि भाई जिन्होंने, जिन जवानों ने हमारे सुरक्षा के लिए अपनी शहादत दी है उनको याद करना, ठीक है, उनके फैमिलीज को थोड़ा रेस्पेक्ट दिलाना, इसका मोटो है कि भाई उनका आश्रितों को समाज के अंदर एक उचित स्थान दिलाना, ठीक है, वो सारा का सारा इसका है। और इसके तहत जो आर्मड फोर्स वेलफेयर फंड है, उसका भी गठन किया गया है। Armed force flag day fund का भी गठन किया गया है। तो ये ध्यान रखना है कि सशस्त्र बल ध्वज दिवस एक से सात दिसंबर तक मनाया जाता है। इसके अलावा अगली जो न्यूज़ है वो क्या है कि सेंट्रल गवर्नमेंट लेकर के एक डिजिटल फ्लाई स्कीम योजना और उसके तहत ड्रोन का पंजीकरण कर दिया है अनिवार्य। तो ये ड्रोन क्या होते हैं? ड्रोन ड्रोन होते हैं remotely piloted aerial service, R PAS. कौन सा PAS? R PAS, remotely piloted aerial service, R PAS होते हैं। एक तकनीकी मंच है स्काई, डिजिटल स्काई, ठीक है, और उसका कंट्रोल रूम भी बनाए जाते हैं। अब क्या होता है कि ये पंखा, पंख होते हैं इनमें ड्रोन के अंदर बैटरी से ये ऊर्जा प्राप्त करते हैं और जीपीएस सिस्टम के द्वारा काम करने वाले होते हैं। कौन? Remoted piloted aerial system, R PAS, और इनको बोलते हैं ड्रोन। इनकी जो रेंज फिलहाल है सौ किलोमीटर तक होती है और ये काफ़ी ऊंचाई पर सौ किलोमीटर प्रति घंटा तक की ऊंचा चाल से उड़ भी सकते हैं। रिमोटेड पायलट एरियल सिस्टम। अब ड्रोन के जो पांच श्रेणी है आरपीएस की, रिमोटेड पायलट एरियल सिस्टम की कितनी श्रेणी है? पांच है। कौन कौन सी? नैनो ड्रोन उसको बोलते हैं जो ढाई सौ ग्राम से कम है, उसको क्या बोलेंगे? नैनो। जो ढाई सौ ग्राम से दो किलो का है उसको क्या बोलेंगे? माइक्रो। जो दस से पच्चीस किलो का है उसको क्या बोलेंगे? स्मॉल। और जो पच्चीस से डेढ़ सौ का है उसको क्या बोलेंगे? मीडियम। और जो डेढ़ सौ से ज़्यादा का होगा लार्ज। तो स्मॉल, मीडियम और लार्ज, ये तो है दो, दो किलो शुरू होंगे। और ढाई सौ ग्राम तक के नैनो और ढाई सौ ग्राम से दो किलोग्राम तक के क्या बोलेंगे? माइक्रो। उसके बाद स्मॉल पच्चीस किलोग्राम तक, मीडियम डेढ़ सौ किलोग्राम तक और डेढ़ सौ से ज़्यादा को लार्ज। तो ये ध्यान रखना, नैनो, माइक्रो, स्मॉल, मीडियम और लार्ज। अब कुछ फैक्चुअल न्यूज है। क्या है? कुछ फैक्चुअल न्यूज है जो अपने को फटाफट कवर करनी है। पहली जो फैक्चुअल न्यूज है कि देश की सबसे जो आधुनिक ट्रेन है, देश की जो सबसे आधुनिक ट्रेन है वो कहाँ से ट्रेन अट्ठारह हमने बताया था सुपरफास्ट ट्रेन चल रही है, ठीक है, जो बिना इंजन के चल रही है ट्रेन अट्ठारह, वो कहाँ चली? कोटा सवाई माधोपुर रोड पर उसका ट्रायल किया और एक सौ अस्सी किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से वो चली है। इसके अलावा भारत और चीन के बीच में ब्यूनस आयरस, कौन सा? ब्यूनस आयरस, ब्यूनस आयरस, यहाँ पर जी ट्वेंटी का सम्मेलन हुआ था जिसकी स्थापना दो हज़ार उन्नीस सौ निन्यानवे में की गई थी। तो वहाँ पर बैठक हुई तो उसमें चीन ने कहा कि भारत से आयात चीन बढ़ाएगा, लेकिन चीन जो आयात करेगा भारत, उसका भारत से उसका पेमेंट चीन रुपये में नहीं करेगा। रुपये में यदि चीन पेमेंट करे तो उसको भारत, उससे भारत को ज़्यादा फायदा हो, लेकिन चीन ने मना कर दिया। इसके अलावा जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन में आतंकवाद से निपटने के तरीकों पर हुई वार्ता और उसमें भारत के प्रधानमंत्री और यूरोपियन यूनियन के लोग शामिल हुए। और इस जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन में ही भारत जो जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन की पहली बार मेजबानी करेगा वो कब करेगा? 2022 में, क्योंकि 2022 में भारत की स्वतंत्रता कितने साल हो जाएंगे? पिचहत्तर साल। वरना तो ये 2022 में इटली आयोजन करने वाला था, लेकिन भारत को इसको आयोजन दिया गया 2022 में और इटली अब करेगा 2021 में। तो ये ध्यान रखना कि भाई जी ट्वेंटी का आयोजन भारत कौन से साल में करेगा? 2022 में करेगा। भारत और अमेरिका की वायुसेना एक युद्धाभ्यास कर रहे हैं ईस्ट कोप, कहाँ पर कर रहे हैं? पश्चिम बंगाल के अंदर ये कर रहे हैं। इसके अलावा हम बता चुके हैं कि आज दिव्यांग दिवस है, तो दिव्यांग बच्चों की शिक्षा का खर्च वहन करेगी सरकार, मानव संसाधन विकास मंत्रालय की ये योजना के तहत।
इसके अलावा that point is very important Poland कहाँ पर? पोलैंड में। पोलैंड का कौन सा शहर? कोटा विश। कौन सा विश? जो हमारा कोटा है और उसके आगे विश लगा तो जो हमारा कोटा सिटी है उसके आगे विश लगा तो कोटा विश में होगा कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज नंबर चौबीस। यानी कि पूछ लेंगे भाई कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज पर्यावरण पर जो मीटिंग है वो कहाँ पर होगी? पोलैंड के कोटा विश में, पर्यावरण पर चौबीस। इसके अलावा सरकार ने छह सदस्यीय पैनल का गठन कर दिया गया, एक सौ उनचास तेल क्षेत्र, दैट इज़ नॉट इंपॉर्टेंट. और जो ये इंपॉर्टेंट है कि भाई हमारा नए मुख्य चुनाव आयुक्त नियुक्त कर लिए गए हैं कौन? सुनील अरोड़ा। किसकी जगह? ओपी रावत की जगह। राजस्थान कैडर के आईएएस अधिकारी थे सुनील अरोड़ा जी। और इसके अलावा हम पहले बता चुके हैं कि ड्रेन ड्रोन उड़ाने के लिए ऑनलाइन डिजिटल स्काई प्लेटफॉर्म की शुरुआत की है। अब ड्रोन, नैनो ड्रोन, जो नैनो ड्रोन हम बता दिए जो ढाई सौ ग्राम से भी छोटे ड्रोन है उनको बोला नैनो, और जो ढाई सौ से दो किलोग्राम है उनको बोला माइक्रो। तो ये सारे के सारे डिजिटल स्काई प्लेटफॉर्म की शुरुआत की है। ये हैं फैक्ट करंट के। अब आज के सवाल, सबसे पहले सवाल की शुरुआत करने से पहले एक बार फिर रिमाइंड करा देते हैं, मिशन 1000 का आप ध्यान रखें, मिशन 1000, मिशन 1000 में अपना पार्टिसिपेशन जरूर दें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इस मिशन से जोड़ें। होप सो सब कम से कम 10 लोगों को जोड़ोगे तो 15 तारीख तक हम इस मिशन को अचीव कर लेंगे। और इस मिशन को यदि 15 तारीख तक अचीव कर लेंगे तो ये आपके लिए भी ग्रेट अचीवमेंट और हमारे लिए भी ग्रेट अचीवमेंट, हम सबके लिए। पहला क्वेश्चन क्या है? पहला क्वेश्चन है कि नैनो सैटेलाइट किसे कहते हैं, यानी कि नैनो सैटेलाइट का वजन कितना होता है, पहला क्वेश्चन। दूसरा जो क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र संघ की कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज चौबीसवीं मीटिंग कहाँ पर हो रही है? कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज की चौबीसवीं मीटिंग कहाँ पर होगी, वो कौन से देश में होगी, ये बता दो कौन से देश में होगी। तीसरा जो क्वेश्चन है, जी ट्वेंटी का सम्मेलन, शिखर सम्मेलन भारत में कब आयोजित होगा? जी ट्वेंटी का शिखर सम्मेलन भारत में कब आयोजित होगा? और चौथा क्वेश्चन, कौन से राज्य की सरकार ने अपने नागरिकों को सोमवार को सरकारी फाइलें देने का, देखने का अधिकार दे दिया है? तो आप आप सब जल्दी जल्दी रिप्लाई करेंगे। Thank you, thank you so much. Mission one thousand को ध्यान रखिए।